tallyprime की इस क्लास में हम लोग सीखेंगे tallyprime में परचेज की एंट्री करनी। तो देखिए परचेज की एंट्री हमें क्यों करनी है, तो कब करनी है। तो देखिए ये हमारे पास एक टैक्स इनवॉइस है, मतलब परचेज का बिल है। तो ये हमें कब मिलता है, तो जब हम कोई अपना सामान ख़रीदते हैं अपने बिजनेस के लिए या अपने पर्सनल यूज़ के लिए भी हम ख़रीदते हैं, तो हमें दुकान से एक बिल मिलता है। तो इसी बिल की जो हमने एंट्री करनी है अपने tallyprime में। तो देखिए बिल में होता क्या है, बिल में देखिए सबसे पहले ख़रीदने वाले का नाम होता है। तो ये ख़रीदने वाले कौन है, हम ही है ख़रीदने वाले हैं, ABN FAST कंपनी जिस पे हमने काम करना है। और हमने क्या ख़रीदा है, नीटेड क्लोथ ख़रीदा है। नीटेड क्लोथ एक कपड़ा होता है और ये जो है हमने 1500 किलो ख़रीदा है 260 रुपये के हिसाब से, और ये तीन लाख नब्बे हज़ार रुपये का जो है बन गया है। और इस पर देखिए यहाँ पर नीचे देखिए जीएसटी लग गया है, टैक्स लगने के बाद ये चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ रुपये का जो है बन गया है। तो यही होता है, इसी को हमने एंट्री करनी है। तो देखिए जब आप भी अकाउंट्स का काम करने जाएंगे कहीं पे, तो आपको भी चाहिए कि एंट्री करनी है तो कोई आपको प्रूफ तो चाहिए ना। तो यही जो बिल होता है ये प्रूफ होता है कि परचेज हमने जो किया है, तो इसी से आपको सारी जानकारी मिलेगी। अगर पूछ पूछ के किसी से एंट्री डालेंगे तो फिर आपको पता नहीं चलेगा कि क्या डालना है क्या नहीं डालना है। तो ये टैली ओपन है। तो देखिए इसमें एक मैं आपको बता देता हूँ। देखिए जो अपनी ABN FAST कंपनी है, इसमें हमने जो है अपना एड्रेस नहीं लिखा था अपनी कंपनी का। तो उसको डालने के लिए आप कंपनी में जाएंगे, ऑल्टर में जाएंगे और यहाँ पर देखिए मेलिंग एड्रेस पे जो भी अपनी कंपनी का एड्रेस वगैरह है वो आप डाल लीजिए। एड्रेस वगैरह डालिए, स्टेट, ठीक है। उसके बाद आप अपना अपना पिन कोड डालिए, टेलीफोन नंबर डालिए, मोबाइल नंबर, जो भी आप डालना चाहते हैं यहाँ पर मतलब डाल सकते हैं, लिख सकते हैं। तो लिखने के बाद इसको एंटर करते हुए आपने सेव कर लेना है। तो ये हो गया। अब इसके बाद अगला क्या हमारा स्टेप है, अगला हमने करना है लेजर क्रिएट करना है जिससे हमने सामान खरीदा। तो आप क्या करेंगे, गेटवे ऑफ टैली से यहाँ से जो है क्रिएट में जाके लेजर्स में जाके एक लेजर क्रिएट कर लेंगे जिससे हमने माल खरीदा। तो हमने किससे खरीदा है मैं आपको दिखाऊंगा ऑल्टर में, क्योंकि मैंने जो है आप लोगों के कीमती समय बचाने के लिए पहले ही लेजर क्रिएट कर लिया है। तो फिर बता देता हूँ, गेटवे ऑफ टैली से ऑल्टर में जाके लेजर में जाके वी ए आर लिखूंगा, वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड। तो आपने क्रिएट में जाके ये सब कुछ लिख के नेम लिख लेना है और अंडर आपने ले लेना है सन्ड्री क्रेडिटर्स, ठीक है। और उसके बाद ये बिल वाइज डिटेल यस रख के एंटर कर लेना है और एड्रेस में एड्रेस लिखना है, लिख लेना है। एड्रेस देखिए यहीं पे है ना, नाम आ गया और उसका ये देखिए एड्रेस आ नीचे लिखा हुआ है तीन सौ पैंतीस फोकल पॉइंट लुधियाना, तो ये लिख लेना है और इसको फिर आगे आपने सेव कर लेना है। यहाँ पर देखिए अगर हमने जीएसटी एप्लीकेबल किया होता तो यहाँ पर जीएसटी नंबर आ जाता, तो यहाँ पर हमने जो है जीएसटी एप्लीकेबल नहीं किया तो इसलिए नहीं आया। तो इसको एंटर करके सेव कर लीजिए आप। सेव करने के बाद आप क्या करेंगे, गेटवे ऑफ टैली से वाउचर्स में जाएंगे और यहाँ पर देखिए जैसे ये हम रिसिप्ट वाउचर पे खड़े हैं तो हमने कहाँ पर आना है, हमने परचेज में आना है। तो ये देखिए एफ नाइन दबाइए, चाहे परचेज पे क्लिक कर दीजिए, तो ये परचेज वाउचर खुल गया है। तो यहाँ पर अब आपने क्या करना है, ये एक नंबर का मतलब है कि सबसे पहली जो एंट्री है हम इस सॉफ्टवेयर में करने जा रहे हैं, मतलब परचेज की पहली एंट्री है। तो सबसे पहले हमें जो है डेट देखनी होती है। ये वाली जो डेट होती है मैं आपको बताता हूँ, ये डेट होती है आप किस दिन को वॉच की एंट्री कर रहे हैं, मतलब वो वाली डेट होती है। तो यहाँ पर हम क्या है, जो इनवॉइस की डेट है, बिल की डेट है, उसी डेट में जो है वाउचर की एंट्री भी करेंगे। तो यहाँ पर देखिए बिल की डेट है पंद्रह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस, तो एफ टू करके आपने अपनी डेट डाल लेनी है पंद्रह अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। अब यहाँ पर देखिए सप्लायर इनवॉइस नंबर वो भी आपको अब उसी बिल से मिलेगा। बिल ये देखिए इनवॉइस नंबर एक नंबर दो हज़ार इक्कीस बाईस, एक नंबर दो हज़ार इक्कीस और बाईस एंटर किया तो इसने जो है यहाँ पर अपने आप डेट ले ली है, तो यही हो गया। तो कई बार ऐसे होता है कि बिल हमें बीस अप्रैल को मिलता है और बिल की डेट पंद्रह अप्रैल होती है, तो अगर ऐसे अपने करना है तो ऐसे भी कर सकते हैं। तो एंटर किया तो यहाँ पर पार्टी नेम हमने यहाँ पर देखिए ये वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड है, इसको सिलेक्ट कर लेना है। तो ये रिसिप्ट की कुछ डिटेल वगैरह आ गई है, तो इसको एंटर करते हुए आगे बढ़ना है। और लिस्ट ऑफ लेजर अकाउंट्स में आप देखिए ये वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड है, यही हमने सिलेक्ट करना है। तो ये हो गया। अब यहाँ पर देखिए नेम ऑफ आइटम में अब यहाँ पर सी एल लिखेंगे तो ये नीटेड क्लोथ आ गया है। तो पिछली वीडियो में मैंने सिर्फ आपको क्लोथ आइटम जो है क्रिएट करवाया था, तो आपके में हो सकता है सिर्फ क्लोथ आ रहा है वो, तो आपने क्या कर लेना है, यहाँ पर जब ये नीटेड नीटेड क्लोथ आ गया उसके बाद कंट्रोल एंटर करना है। कंट्रोल एंटर करने पे यहाँ पर आप देखिए स्टॉक आइटम ऑल्ट्रेशन पे आ गए हम, मतलब कि यहाँ पर हम कुछ भी चेंज कर सकते हैं स्टॉक से।
रिलेटेड। यहाँ पर आपने निटेड क्लोथ लिख लेना है और एंटर करते हुए आगे बढ़ना है। और ये तो यही के जी सी रहेगा और आ, इसको सेव कर लीजिए तो आपका भी जो है निटेड क्लोथ लिख के आ जाएगा। अब यहाँ पर हमने लिखना है कितना किलो आया है और कितने रुपए के हिसाब से आया है। तो ये देखिए 1500 किलो 260 के हिसाब से आया, पर ये क्या है हमारा बिना जीएसटी वाला है, तो हम जीएसटी की जो वैल्यू है उसको भी हम क्या है बीच में ही जोड़ देंगे। किसमें, मतलब ये जो है हमारा रेट में ही जुड़ जाएगा कि ये कितने का होगा। मैं ये देखिए कैलकुलेटर खोलता हूँ, कैलकुलेटर खोल लिया। तो अब क्या करेंगे, चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ इसको क्या करना है, डिवाइड करना है, भाग करना है पंद्रह सौ के साथ। तो डिवाइड पंद्रह सौ बराबर, मतलब ये दो सौ तिहत्तर रुपये के जी के हिसाब से हो गया, मतलब ठीक है। यहाँ पर आए पंद्रह सौ किलो दो सौ तिहत्तर, ये चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ देखिए जितना यहाँ पर बिल पे टोटल है चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ हो गया है। तो इसको सेव कर लेना है। तो यहाँ पर देखिए अकाउंटिंग डिटेल, यहाँ पर हमने क्या है लेजर अपना सेलेक्ट करना है। यहाँ पर हो सकता है आपका परचेज क्लोथ ना आया हो, तो स्पेस दबाना है। स्पेस दबाते ही यहाँ पर लेजर अकाउंट्स जो है, ये देखिए परचेज क्लोथ है ना, इसको सिलेक्ट कर लेना है, क्योंकि मैंने आपको पहले बन, लेजर बनाने सिखाए थे ये कैसे बनाने हैं। तो परचेज क्लॉथ ये सिलेक्ट कर लिया है, तो आगे बढ़ते हुए इसको सेव कर लेना है। तो अगेंस्ट रेफरेंस यही रहेगा। तो यहाँ पर नरेशन चाहे तो आप लिख सकते हैं, मैं यहाँ पर नहीं लिखूँगा क्योंकि मुझे नहीं ज़रूरत है यहाँ पर, क्योंकि पता चल जाता है ये बिल से सारा कुछ। तो इसको सेव कर लेना है। तो ये हो गया। अब क्या करेंगे, इस ट्रांजेक्शन का जो एंट्री डाली इसका कहाँ कहाँ जो है प्रभाव पड़ा है वो देखना है। तो सबसे पहले डिस्प्ले में जाएंगे, अकाउंट बुक्स में जाएंगे, लेजर में जाएंगे, तो V A R Vardhman textiles limited आ गया, इसको एंटर किया। तो यहाँ पर चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ अब क्या हो गया, इसके हमने पैसे देने हैं वर्धमान टेक्सटाइल्स लिमिटेड के। तो यहाँ पर एक देनदारी हमारी हो चुकी है, क्योंकि अब दूसरा हम खोलेंगे P U R purchase cloth, enter किया तो हमारे पास अब चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ का कपड़ा आ गया है। तो ये डेबिट हो गया है, क्योंकि जो हमारे खर्चे होते हैं वो क्या होता है, डेबिट हो जाता है, तो इसलिए ये खाता जो है डेबिट हो गया परचेज क्लोथ का। तो जो हमारी लाइबिलिटी होती है देनदारी वो क्रेडिट हो जाती है, तो वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड हमारा क्रेडिट हो गया था, इतना ही।
अब यहाँ पर जीएसटी वगैरह नहीं आएगा, तो क्योंकि ये जो है बिना जीएसटी से अभी हम सीख रहे हैं, तो आने वाले समय में हम जीएसटी के साथ भी ज़रूर सीखेंगे। तो अब बैलेंस शीट देख लेते हैं। यहाँ पर देखिए गेटवे ऑफ टैली से बैलेंस शीट। अब यहाँ पर आप देखिए करंट लाइबिलिटी में चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ जो है, इसको एंटर करूँगा तो ये देखिए ये सन्ड्री क्रेडिटर में ये देने वाले आ गए और इसको एंटर कीजिए तो वर्धमान टेक्सटाइल लिमिटेड के इसके पैसे हमने देने हैं, ठीक है। इस प्रकार से ये हो गया है। अब स्केप करूँगा। अब क्या है, इसमें चलेंगे प्रॉफिट एंड लॉस। तो ये देखिए चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ का क्लोजिंग स्टॉक हमारे पास आ चुका है, मतलब इतने का हमारे पास माल पड़ा है, रॉ मटेरियल कच्चा माल पड़ा है, ठीक है। और ये परचेज अकाउंट्स में चार लाख नौ हज़ार पाँच सौ, मतलब इतने रुपए की हमने खरीद कर ली है। तो इस प्रकार आप जो है अपना प्रॉफिट एंड लॉस देख सकते हैं। ये दो रिपोर्ट बहुत ज़रूरी है, बैलेंस शीट और प्रॉफिट एंड लॉस। बोलते बोलते गला दुखने लग गया है, इसमें तो इतना ही है, तो आगे भी हम और बहुत कुछ सीखेंगे। अभी तो देखिए थोड़ा थोड़ा बेसिक सा ही चल रहा है, धीरे धीरे हम अपना लेवल को थोड़ा ऊपर करते जाएंगे। तो अगर वीडियो अगर आपको काम की लगी तो वीडियो को लाइक कीजिए, ठीक है। तो चलिए अब इसको करते हैं यहीं पे बंद। तो चैनल के साथ जुड़े रहना है आपने।